Hello kids, so today we will cover now fruits names, right? Do you know how many fruits, right? यह बच्चो fruits बहुत होते हैं, right? Today and next videos I will all those fruits cover now, right? Generally you will look and watch in around, okay? जो आप उसके कुछ listed fruits की नाम में आपके साथ discuss करूँगा और इनके spelling and pronunciation भी हम आपके साथ से करेंगे कि कैसे आपको इस fruits की name को spell है बोलना है So, इससे क्या होगा बच्चो आप practice करेंगे तो आपको exam में काफी helpful मिलेगा and जब आप market में जाएंगे तो यह सारे fruits को आप देखेंगे भी तो इसके name आपको पता होना चाहिए बोथ, Hindi and English में, okay? So, I will cover now today fruits name, right? देखो, आप यहाँ पे लिखा है fruits name, okay? So, पहला जो है बच्चो क्या है apple? double P, L, E, apple apple means क्या होता है बच्चो? save, okay? कैसा लगता है save? और कितने colors के save होते हैं बच्चो? अगर आपको पता है तो आप लिख करके भेजें बच्चो जो भी colors आपको सबसे favorite apples लगता है, right? red लगता है बच्चो, या blue लगता है जो भी आपको favorite color save है वो आप comment करके मुझे बता सकते हैं अगर आपको पता है तो, okay? चले, next देखते हैं बच्चो, क्या है? banana, good B, A, N, E, N, A banana, banana मतलब क्या होता है बच्चो? yellow, कीला, और इसका color कैसा होता है? बच्चो, बताइए मुझे, right? अगर पक जाता है तो उसका yellow हो जाता है नहीं तो कैसा रहता है? आप comment करके मुझे बताइएगा, okay? good, चले, next देखते हैं बच्चो, mango, okay? M, A, N, G, O mango, mango means क्या होता है बच्चो? आम होता है, right? चले, next क्या है? next देख लेते हैं हम लोग, orange O, A, N, G, E orange, orange मतलब क्या होता है बच्चो? संत्रा, क्या होता है? संत्रा, good next देखते हैं, next क्या है? graphs, G, R, A, P, E, S क्या होआ? graphs, graphs मतलब क्या होता है? अंगूर, good next क्या है बच्चो? papaya, P, A, P, A, Y, A papaya, papaya मतलब क्या होता है बच्चो? papita, good क्या होता है? papita अच्छे से समझा रहे हैं न, good next देखो बच्चो, क्या है? kiwi, क्या है? kiwi K I W I क्या हो गया? K V तो दोनों में लिखा हुआ है हिंदी और इंगलिश में तो आपको लिखने में अगर आपकी श्कूल में तो आपको कहीं पढ़ते हैं तो अगर आप से पूछा जाता है कि आप fruits के नेम हिंदी में लिखी ए और इंगलिश में लिखी तो दोनों आप यहां से cover कर सकते हैं, दोनों अच्छे से याद कर ले बचो, कैसे लिखा जाता है और कैसे आपको याद करना है, ओके, so next क्या है, peers, p-e-a-r, peer मतलब क्या होते है बचो, नास पाती, तो I hope आपको यह जितने भी fruits names थे, आपको अच्छे से याद हो गया होगा, आप चाहे तो इन सभी को अच्छे से लिख लेजे बचो, और लिख करके अच्छे से practice कर लेजे, right, next और fruits की name लेकर के आएंगे, तब तक के लिए आप इन सभी fruits की name को अच्छे से याद कर ले बचो, right, मिलेंगे, next वीडियो के साथ बहुत जल्दी, तब तक आप इन सभी को अच्छे से याद कर, take care and bye.